Hey guys this is Tasneem welcome back to my channel and I hope आप लोग अच्छे होंगे एंड सेफ़ होंगे। गाइस आज का जो टॉपिक होने वाला है मेकअप ब्रश को कैसे क्लीन करें तो थंबनेल देख के आपको पता चल गया होगा क्या टॉपिक है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात ये कि मेकअप ब्रश को कैसे क्लीन करें एंड अगर आप इसे क्लीन नहीं करते हो तो इससे आपको स्किन प्रॉब्लम हो सकती है एलर्जी हो सकती है पिंपल्स और एक्ने की प्रॉब्लम्स हो सकती है। सो ये प्रॉब्लम गर्ल्स को काफ़ी ज़्यादा फेस करनी पड़ती है एंड इसलिए इंपॉर्टेंट है कि आप अपने मेकअप ब्रश को क्लीन रखिए। एंड सेकंड रीज़न ये है गाइस कि जो हम लोग लिक्विड प्रोडक्ट यूज़ करते हैं, जैसे फाउंडेशन हो गया तो लिक्विड प्रोडक्ट में बहुत जल्दी बैक्टीरिया लगता है। तो एक रीज़न ये भी है कि जब हम लोग फाउंडेशन ब्रश या ब्लेंडर से यूज़ करते हैं अपने फेस पर एंड वो फाउंडेशन लगा रह जाता है एंड उस ब्लेंडर या ब्रश को हम लोग अगेन अपने फेस पर अप्लाई करते हैं तो उसमें बैक्टीरिया वगैरह लगा होता है तो उससे भी हमारी जो स्किन होती है वो डैमेज होने लगती है, पिंपल्स और एक्ने की प्रॉब्लम्स होने लगती है। सो सेकेंड रीज़न ये है एंड इसे कैसे क्लीन करना है तो मैं दो प्रोसेस बताऊँगी। फर्स्ट प्रोसेस इसे कैसे क्लीन करना है, इस पर जो फाउंडेशन या आई शेडो वगैरह लगा होता है उसे कैसे क्लीन करना है। सो, मैं एक वो बताऊँगी इसे कैसे क्लीन कर। सेकंड मैं जो बैक्टीरिया वगैरह के लिए जो सेकंड मैं वॉश करूँगी वो बैक्टीरिया वगैरह रिमूव करने के लिए होगा तो मैं दो प्रोसेस बताऊँगी। एंड ये आप लोग ब्रश देख सकते हो, ये काफ़ी ज़्यादा गंदा हो गया है तो आप लोग ये देख सकते हो। एंड ये ब्लेंडर है, मैं इसको यूज़ मैं इसको वॉश करके बताऊँगी कि इसे कैसे वॉश करना है। सो आप लोग ये देख सकते हो।
सो गाइस जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पर वाइट बाउल लिया है, वाइट इसलिए ताकि आपको क्लियर दिख सके कि मैं कैसे वॉश कर रही हूँ। एंड सबसे पहले आपको गुनगुना पानी लेना है। पानी बहुत ज़्यादा गर्म ना हो, ना बहुत ज़्यादा ठंडा हो। अब इसमें आप कोई भी शैम्पू मिला सकते हो, बहुत ज़्यादा नहीं मिलाना है, बहुत थोड़ी सी क्वान्टिटी में लेना है। सेकेंड मैं हैंड वॉश यूज़ कर रही हूँ, इसे भी थोड़ी सी क्वान्टिटी में ले रही हूँ एंड इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। ब्रश को वॉश करने के लिए किसी भी तरह का डिटर्जेंट पाउडर या डिटर्जेंट लिक्विड यूज़ ना करें, because जो ब्रश के ब्रिसल्स होते हैं वो थिक हो जाते हैं। तो आप शैम्पू ही यूज़ कीजिए। अगर आप शैम्पू नहीं यूज़ करना चाहते तो आप बेबी शैम्पू भी यूज़ कर सकते हो। इसके बाद अब मैं एक एक करके सारे ब्रश को पानी के अंदर डिप कर दूँगी ताकि जो ब्रश के ब्रिसल्स हों वो अच्छी तरह से डिप हो सकें।
गाइस नेक्स्ट मैंने फुट स्क्रबर ली है। अब मैं इस पर एक ड्रॉप हैंड वॉश ले रही हूँ। अगर आप हैंड वॉश स्किप करना चाहें तो आप स्किप कर सकते हो, आप शैम्पू भी यूज़ कर सकते हो। अब इसके ऊपर मैं ब्रश को रब कर रही हूँ। ये प्रोसेस बहुत स्लोली स्लोली करना है, जस्ट इसको सर्कुलर मोशन में ही करना है, बहुत फोर्स के साथ नहीं करना है। अगर आप बहुत ज़्यादा फोर्स लगाते हो ब्रश पर तो ब्रश के जो ब्रिसल्स होते हैं गाइस वो टूट जाएंगे। सर्कुलर मोशन में इसलिए घुमा रही हूँ ताकि इसका शेप जो है वो बना रहे और जो आई शेडो या फाउंडेशन इस पर लगा है वो अच्छे से निकल जाए। तो आप देख सकते हो फाउंडेशन कितने अच्छे से निकल रहा है। आपको इसी तरह से करना है। एक एक करके सभी ब्रश को मैं क्लीन कर ले रही हूँ। आप देख सकते हो ये मेरा आई शेडो ब्लेंडिंग ब्रश है, ये कितना ज़्यादा गंदा हो चुका है।
आई शेडो कितना ज़्यादा बाहर निकल रहा है। गाइस अगर मेकअप ब्रश क्लीन होता है तो मेकअप भी अच्छा होता है। तो आप पानी देख सकते हो, पानी कितना ज़्यादा गंदा हो चुका है, फाउंडेशन और आई शेडो पूरी तरह से पानी में निकल गया है। इसीलिए मेकअप ब्रश का क्लीन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब मैं एक एक करके सभी ब्रश को वॉश कर ले रही हूँ, तो आपको भी इसी तरह से करना है। सभी ब्रशेस को मैं नॉर्मल वाटर में वॉश कर लूँगी टैप के नीचे। अगर आप चाहो तो आप बकेट भी यूज़ कर सकते हो, बट बकेट में वॉश करने से टाइम थोड़ा ज़्यादा लगता है और ब्रश अच्छे से क्लीन नहीं हो पाता है। कोशिश कीजिए रनिंग वाटर में ही वॉश कीजिए ताकि ब्रश अच्छे से क्लीन हो जाए। सभी ब्रशेस अच्छे से क्लीन हो गए हैं, आप देख सकते हो। इसके बाद मैं सेकंड प्रोसेस बताऊंगी जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, आप अपने ब्रश को कैसे डिसइनफेक्टेंट कर सकते हो। सबसे पहले मैंने यहाँ पर क्लीन बाउल लिया, इसमें मैंने नॉर्मल वाटर लिया है। अब मैं अपने ब्रश को डिसइनफेक्टेंट करूँगी। सो यहाँ पर मैं डेटॉल यूज़ कर रही हूँ, एक ढक्कन मैंने डेटॉल यूज़ किया है। आपको ज़्यादा नहीं लेना, बहुत थोड़ा सा डेटॉल लेना है। अब मैं अपने ब्रश को और ब्लेंडर को एक एक करके वाटर में डिप कर दूँगी ताकि मेरे जो ब्रश हैं वो अच्छे से डिप हो जाएं और मेरा जो ब्रश है वो अच्छे से डिसइनफेक्टेंट हो सके। डेटॉल वाटर से निकालने के बाद ब्रश को वॉश नहीं करना है, आपको इसे पैड ड्राई करना है। यहाँ पर मैंने एक क्लीन टॉवेल लिया है। अब मैं एक एक करके सारे ब्रश को रख दूँगी। उसके बाद मैं अपने ब्रश को पैड ड्राई करूँगी। तो बहुत धीरे धीरे करूँगी, लाइक हल्के हल्के हाथों से, बहुत ज़्यादा फोर्स के साथ नहीं करना है। अगर आप बहुत ज़्यादा फोर्स के साथ करोगे तो आपके जो ब्रश के ब्रिसल्स हैं वो इधर उधर हो जाएंगे। नेक्स्ट मैं अब इस ब्रश को एक दिन के लिए सनलाइट में ड्राई होने के लिए रख दूंगी ताकि जो मेरा ब्रश है वो पूरी तरह से ड्राई हो सके और मैं इसको फिर से यूज़ कर सकूं। दो घंटे धूप में रखने के बाद ब्रश पूरी तरह से ड्राई हो गया है। आप देख सकते हो इसका जो ब्रिसल्स हैं वो कितने ज़्यादा सॉफ्ट हो गए हैं और क्लीन हो गए हैं। ब्रश बिल्कुल न्यू जैसा लग रहा है एंड इसका जो साइज़ है वो भी मेंटेन है, साइज़ भी चेंज नहीं हुआ है। एंड गाइज आपको इसी तरह से ब्रश को वॉश करना है। And I really hope guys आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो। अगर आपको ये वीडियो ज़रा सा भी हेल्पफुल लगा हो तो आप अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना ना भूलें एंड मेरे चैनल पर जो नया है वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। इसी तरह की वीडियो और मैं लेकर आऊँगी। तक के लिए टिल then bye bye.